भारत अपने हजारों सालों के संसाधन और निर्मिती से दुनिया में अपना अलग स्थान निर्मान करने वाला राश्ट्र प्राचीन काल से रुशी मुनियों ने आईरवेद के माध्यम से आहार शास्त्र को दुनिया के सामने रखा यहां की संस्कृती और आईरवेद को पूरी दुनिया ने अपनाया है माननी जीवन के लिए हितकारी इस परंपरा का अभिमान हम भारतियों को है किन्तु बदलती दुनिया के साथ हम भारतिय भी शास्त्रों को भूलते गए जो जीवन शैली हमारे लिए बनी ही नहीं उसको अपनाते गए और अंत में एक बड़ा संगर्ष हम कर रहे हैं बीमारिया बीमारिया हर दरफ फैली कई बीमारिया इंसान आज सब दरफ बीमारियों के जड़ में फसा हुआ है लेकिन ऐसा क्यों है लगबग हम सभी अच्छा खाना खाते हैं नींद अच्छी लेते हैं जिम में भी रेकिलर जाते हैं फिर भी यम ऐसी बीमारियों का शिकार क्यों हो रहे हैं? इसका जवाब हमारे पास ही है दरसल बदलती जीवन शैली का सबसे एहम हिस्सा बन चुका है चाय पीते हुए कुछ शतकों में चाय भारतिय जीवन शैली में आया सुभा उटने से लेकर रात को सुने तक हर कोई दिन में कई बार चाय पीने लगा चाय वो बच्चे हो, युवा हो या बुडे हो परन्तु क्या ये चाय हमारे सेहत के लिए लाबदायक है? तो बिलकुल नहीं हमारे पाचन तंत्र से लेकर कई बिमारियों की जड इस चाय में चुपी है इसी समस्यां को ध्यान में रखते हुए हर बायू के मुख्य मार्ग दर्शक, राश्रपती पुरसकार से सम्मानित सुप्रसिद्ध मदुमेह संचोधक, डॉक्टर रविंद्र नांदेडगर जी ने अपने अनुसंधान से वेलनेस्टी का निर्मान किया है मदुमेह मुक्त भारत का व्रत लेकर पिछले 25 सालों से उन्होंने एक क्रांधी की शुरुवात की है अब सूचो अगर एक चाय जो आपके रूप प्रतिरोधक शक्ती को बढ़ाते हुए आपको संपूर्ण स्वास्थ प्रदान करेगी ऐसी चाय पीना कौन नहीं चाहेगा? ये जानते हुए डॉक्टर रविंद्र नांदेडकर जी के संशोधन से हर बायू आपके लिए लेकर आया है वेल्नेस्टी सेहत भरा स्वार आपके संपूर्ण स्वास्त का ध्यान रखते हुए वेल्नेस्टी का निर्मान किया गया है ग्रीन्टी, सीबक्थान, मुरिंगा, करेला, तुल्सी, गोक्षूर, शतावरी, ब्राम्ही, यश्टिमधू, त्रिकटू और त्रफला जैसे कई स्वास्तेवर्द घटक इसमें समाई हुए है जोकठक कैंसर, सुराइसिस, त्वचारोग, रदैरोग, ब्लड प्रेशर, श्वसंतंत्र की बिमारिया, अनिद्रा, ऐसे डिटी, ऐसे कई बिमारियों पर लाबदायक है तथा आपके पाचन तंत्र को मजबूत रखते हुए आपकी रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाता है बच्चे, युवा, महिला, बूढ़े, ऐसे सभी आयू के लोगों को सेहत मन्द रहने वाला वेल्निस्टी हर कोई अपना रहा है और हमारी रोज की चाय के कीमत में ही वेल्निस्टी उपलब्द है तो आपको आदद नहीं बदलनी है, बदलना है सिर्फ अपना चाय क्योंकि बढ़ता प्रदूशन, बदलती हुई अपनी जीवन शेली ये सबसे एहम कारण है कि इनसान की रोग प्रतिरोधक शक्ती दिन बदिन कम होती जा रही है और आपका शरीर कमजोर हो रहा है तो वेल्निस्टी से अपनी रोग प्रतिरोधक शक्ती बढ़ाईए और स्वास्तपूर्ण जिंदगी का अनुभव लीजिए हर बालियों फिल्मिस्टी आओ हम सम्मिलकर बारत को स्वस्थ बनाएं जय हिंद हर दो जाओ हम सम्मिलकर याओ जिंदगी का अनुभव लीजिए एक प्रतिरोधक शक्ती बढ़ाईएं झाल जिस नादएंगी का अनुभव लीजिए प्रतिरोधक शक्ती बढ़ाईएं झाल जिस नादएंगी का अनुभव लीजिए एक जिस नादएंगी का अनुभव लीजिए एक शक्ती बढ़ाईएं